आप कि नमस्कार सातियों आज की वीडियो में आपका स्वागत है तो हम अपने पिछली वीडियो सीरीज को कंटीनू कर रहे और इसमें इंडियन कॉंस्टिटूचन की नैक्च्ट पर हम चर्चा कर रहे हैं और इसमें हम लोग इंडियन कॉंस्टूचन का जो constitutional history है उस पर चर्चा कर रहे हैं तो सबसे पहले यहाँ पर act of settlement के बारे में discussion करेंगे तो act of settlement में कौन से provisions थे उनको हम लोग देख रहे हैं तो सबसे पहला इसमें जो provision था वो ये था कि कानून में governor general और उसकी council को सर्वोच चिन्याले की आदिकारता से मुक्त कर दिया यानि कि governor general और उसकी council अब सर्वोच चिन्याले की पृति किसी भी तरह से responsible नहीं होगी वो अपने निर्ड़े स्वेतंतर कर सकती है और वो सर्वोच चिन्याले की अधीन नहीं होगी तो ये पहला इसमें provision किया गया था दूसरा प्रोविजनेस में ये किया गया था कि इस अधनियम के तहट कलकत्ता की सरकार को बंगाल बिहार और उडीसा के लिए भी विधी बनाने की शक्ती दी गई तो जैसा कि आप जानते हैं कि कलकत्ता की सरकार के अधीन ही बंबई और मद्रास प्रेसिडेंसी ही भी पिछले अधनियम में कर दी गई थी जो कि आपका regulating act था लेकिन अब इस अधनियम की तहट उसको बंगाल बिहार और उडीसा के लिए भी बिधी बनाने की यानि कि कानूर बनाने की शक्ती कलकत्ता की सरकार को दे दी गई तो इस तरह से हम देखते हैंकि कलकत्ता की सरकार को इस अधनियम की तहट कुछ और अधकार दे दिए गई इसके बाद यहाँ पर next इसमें provision जो था वो ये था कि इस अधनियम के तहट प्रांतिये नियाले की अपील को Governor General की Council में दायर करने का नियम बना यानि कि जो प्रांतिय नियालाय थे जो प्रांत थे, राज थे उनकी जो अपेल थी, पहले कहाँ पे होती थी सर्वोच नियालाय में कर सकते थे लेकिन अब सर्वोच नियालाय में अपेल ना करके Governor General की जो Council थी उसमें दायर करने का नियम बनाये गया ठीक है तो ये भी इसमें एक प्रोविजन था इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं इस अधनियम के तहट राजस तो संबंदी मामलों को सर्वोच नियाले की आधिकारता से मुक्त कर दिया इसका मतलब यह है कि जो revenue settlement से related जो मुद्दे थे उनको सर्वोच नियाले की जो आधिकारता इससे मुक्त कर दिया गया इसको भी governor general और उनकी जो council थी वो देख सकती थे इससे पहले क्या था कि सर्वोच नियाले revenue collection के मामले में भी अपना हश्चेव कर सकता था तो यह जो चार provisions थे वो act of settlement में आये थे और मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि इसमें जो पहले दो provisions थे वो बहुत ही important है exam के point of view से उनको आप तयार कर सकते हैं और मैं आपको यह भी बताना चाहूँगा कि इनके अलावा आपको कुछ भी याद नहीं करना है कोई भी आपका paid course हो कोई भी आपका course हो वो इससे अधिक point नहीं बता सकता है नहीं आपको इससे ज्यादा समझने की जरूरत है ठीक है तो आपको यहाँ पर full detail में syllabus के साथ पूरा यहाँ पर syllabus कवर कराया जाएगा चलिए इसके बाद देखते हैं यहाँ पर pits India act इसके बाद जो next act आता है जो अगला अधिनियम आता है उसका नाम है सन 1784 का pits India act तो इस अधिनियम के तहत एक बहुत ही बड़ा करांतिकारी इसमें प्रोविजन आया जिसका नाम था board of control का गठन ठीक है जिसको sort में बोल सकते हैं बी ओ सी ठीक है board of control का गठन किया गया और board of control का गठन क्यों किया गया था यह भी आपको जानना बहुत ही जरूरी है board of control का गठन company के जो राजनीतिक कार थी company किस-किस राज़ पर हमला कर रही है किस राज़ का acquire कर रही है अधिगरण कर रही है किस के साथ मैत्री संदी कर रही है तो इस तरह की जो राजनीतिक गत्विदी company जो कर रही थी उस पर नियंत्र लगाने के लिए Board of Control का गठन किया गया और Board of Control को Company को पूरी Information देनी पड़ती थी तो आप ध्यार नखेंगे कि Regulating Act के तहित Court of Director का गठन किया गया था लेकिन Pits India Act 1784 के तहित Board of Control का गठन किया गया तो यहाँ पर दो Governing Body हो चुकी थी Board of Control और Court of Director तो इन दो Governing Body की माध्यम से एक तरह से द्वैद शासन की शुरुआत हुई तो यहाँ पर आपके सामने Next Point दिया गया है कि देश में Court of Director यानि की COD और Board of Control यानि की BOC इसके द्वारा देश में क्या हुआ द्वैद शासन की शुरुआत हुई द्वैद शासन का मतलब यह है कि अगर यह कमपनी है तो कमपनी की द्वारा दो BODYS Board of Control और Court of Director इनके माध्यम से कमपनी पर नियंत्रड हुआ और देश में उसी तरह से द्वैद शासन की शुरुआत हुई पूरे हिश्ट्री में तीन बार द्वैद शासन आता है एक तो बकसर की युद्ध के बाद बंगाल में द्वैद शासन लगा हुआ था जिसमें की एक तरफ कमपनी सासन कर रही थी और दूसरी तरफ बंगाल के नवाब भी सासन कर रही थी दूसरा यह जो द्वैद शासन है वो आपका PITS India Act के बाद Board of Control और Court of Director के दूसरा द्वैद शासन की शुरुआत हुई और जो तीसरी बार द्वैद शासन आया था वो सन 1919 के Montague Champs Lord अधनियम के बाद प्रांतों में द्वैद शासन लगाया था जिसके तहित प्रांतों में हस्तांतरित और आरक्षित विस्यों के सह सासन करने की बात की गई थी ठीक है तो वो हम आगे के अधनियम में देखेंगे तो अभी आप समझ सकते हैं कि Board of Control और Court of Director की माध्यम से पूरी कंपनी एक तरह से निमित हो गई थी उस पर परसद में थे वो पहले चार थे लेकिन अब इसमें तीन कर दिए गए बहुत ही इंपोर्टेंट पॉइंट यह नहीं है उपर के जो दो पॉइंट है वो आप ध्यान रखिएगा राइट आयोब आपको यह सभी पॉइंट समझ में आ रहे होंगे इसके बाद बात करते हैं 1776 का एक छोटा सा अधनियम आये था उसमें कौन से प्रोविजन्स थे उनको भी आप देख लीजिए तो इस अधनियम के तहित गवर्णर जनरल को विसेश परिस्थितियों में अपनी परसद के नड़यों को निरस्थ करने का अधिकार मिला यान कि गवर्णर जनरल के साथ जो परसद थी परसद जो भी फैसले लेती थी उन फैसले को ना मानने का भी अधिकार किसे मिला गवर्णर जनरल को वो परसद के फैसलों को ओवर्रियूल कर सकता था मानने से इनकार कर सकता था और अपना कोई निरड़य थोप सकता था ठीक है तो यह आप ध्यान रखेंग कि एक तरह से 1786 में Governor General की जो power है उसमें और वृद्धी हुई क्योंकि इस अधनियम के तहट वो अपनी परसद के निर्ड़यों को मना कर सकता था, इनकार कर सकता था मानने से ठीक है, तो next यहां पर देखते हैं, इस अधनियम के तहट Governor General को प्रदान सेनापती की तक्तियां भी प्रदान की गई तो एक तरह से सेन मामलों का भी जो रख रखाओ है देखभाल है जो नियंतर है वो भी आपको Governor General को प्रदान कर दिया गया तो यहां पर हम देख सकते हैं कि Governor General की जो इस्थिती है इस अद्नियम की तहट मजबूत की गई चलिए इसके बाद देखते हैं एक और महत्रपूर अद्नियम जिसका नाम है Charter Act सन 1793 तो इसमें भी काफी important provisions थे जैसे कि इसमें प्रोविजन ये था कि इस अद्नियम की तहट council के निड़यों को ना मानने की जो सकती थी वो भविज के सभी governor general तक इसको बढ़ाए गया देखिए पिछला जो एक्ट था 86 वाला 1786 वाला उसमें क्या था कि उस समय के जो governor general थे उनी के लिए वो नियम बना था कि वो परसद के जो नियम थी उनको मानने से इनकार कर सकता था लेकिन 1793 के एक्ट के थाथ अब भविज के जितने भी governor general आएंगे उन पर भी ये नियम लागू कर दिया गया कि वो भी परसद के नियमों की अवेलना कर सकती है ठीक है तो ये प्रोविजन था अगला जो मातपूर प्रोविजन था वो ये था कि इस अधनियम के थाथ कंपनी के व्यापार एकादिकार को अगले 20 वरसों के लिए बढ़ा दिया गया important यहाँ पर ये point है आप ध्यान रखेगा कि इसके थाथ कंपनी का जो व्यापार एकादिकार है व्यापार एकादिकार का मतलब यह होगा कि भारत में जो भी कंपनी व्यापार करेगी वो केवल इस्ट इंडिया कंपनी ही होगी यानि कि ब्रिटैन की केवल एक कंपनी व्यापार कर सकती है उसका नाम था इस्ट इंडिया कंपनी इसी को बोलते है ब्यापार एकादिकार ठीक है और इसके बाद-बाद में ब्यापार एकादिकार को समापत भी किया गया लेकिन इस Act के तहट उसे अगले 20 वर्षों तक ये एकादिकार की छूट मिल गई थी और इसके तहट एक प्रोविजन और था इस अधिनियम के तहट Board of Control के जो सदस्य थे उनको भारती राजसु से ही वेतन देने का इसमें प्रावधान किया गया मैंने आपको बताया था कि Board of Control का गठन BOC Board of Control का गठन किसलिए किया गया था Company की जो राजनीतिक गदविदियां उन पर नेंत्रल करने के लिए Board of Control का गठन किया गया था और Board of Control के जो सदस्य थे उनको अब भारतीयों की द्वारा यानिकी एक तरह से कह सकते हैं कि भारत का जो राजस्व है इंडिया से ही उनको वेतन देने का प्रावधान किया गया था तो यह Charter Act 1793 की महत्तपूर विसीशता है थी तो आज की वीडियो में यहीं तक हम देखते हैं इ इन सभी वीडियो को आप अच्छी तरह से देख रहे होंगे अगर आप इन वीडियो को अच्छी तरह से देख लेंगे तो मेरा मानना है कि आपको quality में कोई problem नहीं होने वाली है इससे अधिक कोई भी point नहीं आता है इसकी अलावा कोई भी question आप से नहीं पूछा जाएगा इन syllabus में इन अधियमों के अंतरगट ठीक है तो मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए रमस्कार